DAV class 7 maths chapter 4 exponent and powers की ब्रेन टीज़र की एक्सरसाइज करेंगे। डियर स्टूडेंट, ब्रेन टीजर में जितनी भी वर्कशीट हमने पहले की थी उन सब का मिक्स इसमें होता है। जितने भी क्वेश्चन उन वर्कशीट में थे उनमें से कुछ कुछ क्वेश्चन ब्रेन टीजर में पूछे गए हैं। तो ब्रेन टीजर करने से पहले आप वो सभी वर्कशीट पहले कर लें, ठीक है, ताकि आपको जो ये ब्रेन टीजर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो आसानी से समझ में आ जाएं। तो पहले आप जो पहले की जो वर्कशीट है वो कीजिए, उसके बाद आपने ब्रेन टीजर को करना है। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ब्रेन टीजर का, tick the correct option. Correct option को हमने टिक करना है। इसका ए है the exponential form of this, ये हमें दे रखा है और इसकी एक्सपोनेंशियल फॉर्म बताना है, इसको पावर की फॉर्म में लिखना है। चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं। देखो कैसे करना है। हमारे पास है two raise to power three, ठीक है, और whole raise to power two, ठीक है, सारे की पावर, पावर के ऊपर पावर, फिर उसके ऊपर पावर। आपको पता है, देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। आपको पता है कि पावर के ऊपर जब पावर्स आ जाती हैं तो आपस में वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो पावर टू, थ्री और टू को कर दो मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, two raise to power three two जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व आ जाएगा हमारे पास। तो इसका सही आंसर, सही ऑप्शन क्या होगा, two raise to power twelve. ये हमारा क्या है, इसका आंसर है। समझ गए। अब करते हैं इसका पार्ट बी। ये हमने two point seven into ten raise to power minus three, ये किसके इक्वल होगा, चार ऑप्शन दे रखे हैं। चलो इसको करते हैं solve. Two point seven into ten raise to power minus three है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं टू पॉइंट सेवन, अब ये ten raise to power three आ जाएगा, जब नीचे आएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगी इसकी पावर, ठीक है, पावर पॉजिटिव होगी। अब टू पॉइंट सेवन, अब इसको कैसे लिखेंगे हम, ten raise to power three है तो इसका मतलब होता है वन थाउजेंड, तीन जीरो आ गई। अब हमने डेसिमल लगाना है। डेसिमल कैसे लगाएंगे, देखो कितनी जीरोज़ है नीचे, तीन जीरोज़ हैं, तो जहाँ पे पॉइंट है, पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद हम आगे चलेंगे तीन, मतलब तीन स्टेप और आगे चलेंगे, फिर पॉइंट लगाएंगे। तो क्या आंसर होगा इसका, और टू से गिनना शुरू करेंगे क्योंकि पॉइंट के पहले क्या है, पॉइंट के पहले क्या है, टू है, तो वन टू थ्री और यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट, और यहाँ पे अपनी तरफ से आप जीरो लगा सकते हैं, और लास्ट में क्या था, सेवन था, तो सेवन लगा दिया, ठीक है। तो हमारे पास आंसर आया zero point zero zero two seven, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, तो ये क्या है इसका थर्ड जो इसका है वो सही आंसर है। अब इसका देखते हैं हम नेक्स्ट।
C nine into four raise to power two, ठीक है, nine into four raise to power two. तो ये क्या होगा, देखो नाइन को हम कैसे लिख सकते हैं, three raise to power two लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि थ्री इंटू थ्री होता है नाइन, और ये था four raise to power two. दोनों की पावर क्या होगी, सेम होगी, मगर बेस अलग अलग है। तो क्या रूल लगाएंगे हम, इन दोनों बेस की कर देंगे हम मल्टीप्लाई, थ्री इंटू फोर, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दी और पावर जो सेम थी वो सेम कर देंगे, ठीक है। पावर क्या आ गई इसकी, टू, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा twelve, twelve raise to power two. तो कौन सा आंसर है इसका, twelve raise to power two इसका आंसर आ जाएगा, यानी कि इसका आंसर क्या है, फर्स्ट इसका आंसर है। ये सब हमने पिछली वर्कशीट में किए हुए हैं, तो आपसे मैं बार-बार कह रहा हूँ कि पहले आप वो वर्कशीट करें, उसके बाद ही आप ये करें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर इसका डी है, ten into ten raise to power eleven. देखो ये तो बिल्कुल ईजी है, ये क्या होगा, टेन का मतलब है ten raise to power one, ठीक है, बेस इक्वल है तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो रहा है क्योंकि, तो क्या आ जाएगी ten raise to power twelve, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा ten raise to power twelve, ठीक है, ये भी हो गया हमारा। अब नेक्स्ट देखते हैं, ई पार्ट देखते हैं। हमारे पास है three by five raise to power two x is equal to one, ठीक है। अब हमने देखा जो लेफ्ट हैंड साइड में जो बेस है वो है थ्री बाई फाइव और इधर बेस है राइट हैंड साइड में बेस है वन, तो बेस हम सेम बना लेंगे। कैसे बनाएंगे, इधर भी हम थ्री बाई फाइव लिख लेंगे। कैसे लिखेंगे वो देखो, इसको पहले ऐसा का ऐसा ही लिख लो जैसा है ये। अब वन को हम कैसे लिख सकते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था कि किसी की भी पावर, किसी भी रैशनल नंबर की पावर ज़ीरो को छोड़ के, ठीक है, अगर किसी भी रैशनल नंबर की पावर ज़ीरो को छोड़ के अगर उसकी पावर ज़ीरो है तो वो वन के इक्वल होता है। जैसे हंड्रेड की पावर अगर ज़ीरो है तो वो किसके इक्वल है, वन के इक्वल है। टू बाई फाइव की पावर अगर ज़ीरो है तो वो किसके इक्वल है, वन के इक्वल है। यानी कि इस वन को हम कैसे लिख सकते हैं, three by five, same base बनाने के लिए हमने यहाँ पे थ्री बाई फाइव ले लिया, three by five raise to power zero, और three by five raise to power zero का मतलब क्या होता है, वन होता है, ठीक है। अब दोनों बेस क्या हो गए, इक्वल हो गए, लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में। बेस इक्वल हो गए तो पावर भी इक्वल हो जाएंगी, तो टू एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा।
अब x यहाँ पे कर टू मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके करेगा डिवाइड, ज़ीरो डिवाइडेड बाय टू, और ज़ीरो को जब टू डिवाइड करेगा तो क्या आएगा, ज़ीरो। तो यानी कि इसका जो आंसर हमारे पास क्या आया है वो आया है सेकंड, यानी कि ज़ीरो। ठीक है, तो हमारा ए पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम इसका करते हैं part number B, answer the following questions. हमारे पास पहला है सिंप्लीफाई, हमने इसको करना है। देखो सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, पावर फोर बाई नाइन की पावर टू है, फिर सारे की पावर ज़ीरो है, फिर सारे की पावर फाइव है। ठीक है, तो इसको किस तरह से करेंगे, पावर के ऊपर पावर है तो आपने ये सीख रखा है, जब पावर के ऊपर पावर आ जाती है तो वो आपस में क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो हम इसको ऐसे करेंगे, four by nine, four by nine raise to power two, power को मल्टीप्लाई कर दो, ज़ीरो इंटू फाइव। ठीक है, तो सबकी जब मल्टीप्लाई हुई, क्योंकि ज़ीरो है इसमें, तो सब क्या हो गए, ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो हो गया। और आपको पता है जब किसी भी रैशनल नंबर की पावर ज़ीरो हो तो वो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है। तो वन इसका क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, समझ गए। अब इसका करते हैं हम B part, write this in simplified exponential form में इसको हमने लिखना है। हमारे पास है, हमारे पास है two raise to power two raise to power three into three raise to power six. ठीक है, अब पावर के ऊपर पावर है तो हम इसको ऐसे लिखेंगे टू रेस टू पावर, अब ये दोनों की हो जाएगी मल्टीप्लाई, पावर के ऊपर पावर टू थ्री जा सिक्स, और इधर हमारे पास था three raise to power six. अब क्या हुआ भाई, अब दोनों जो पावर हैं वो सेम होगी, बेस अलग अलग हैं, तो हम ये रूल लगाएंगे कि दोनों बेस की कर देंगे मल्टीप्लाई और पावर जो सेम थी वो कर देंगे सिक्स। ठीक है, ब्रैकेट के अंदर क्या है, टू थ्री जा सिक्स, यानी कि six raise to power six. ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। क्योंकि इसने क्या कहा था, इसने ये कहा था कि एक्सपोनेंशियल फॉर्म में हमें बताना है। ठीक है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है find the value of x. X की वैल्यू हमें निकालनी है। देखो किस तरह से करना है ये एक्स की वैल्यू। अब थ्री बाय सेवन इसने दिया है हमें, three by seven raise to power three और होल पावर माइनस टू, और इधर है, इधर भी थ्री बाय सेवन है raise to power two x. तो दोनों तरफ जो बेस है वो थ्री बाय सेवन है। अब इधर पावर के ऊपर पावर है तो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी, तो थ्री बाय सेवन और थ्री टू जा, जब थ्री को माइनस टू से करेंगे तो क्या आएगा, माइनस सिक्स, मल्टीप्लाई की तो माइनस सिक्स आ गया। और इधर है हमारे पास three by seven raise to power two x. अब हमने देखा लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में पावर्स जो बेस है इक्वल हो गया तो पावर्स भी इक्वल हो जाएंगी, बेस को छोड़ देंगे पावर्स ले लेंगे। माइनस सिक्स किसके इक्वल हो जाएगा, टू एक्स के इक्वल हो जाएगा। अब टू मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके करेगा डिवाइड, इक्वल के जब उधर जाएगा, माइनस सिक्स को टू से डिवाइड, टू थ्री जा सिक्स, तो क्या आ जाएगा माइनस थ्री। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, माइनस थ्री। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमने करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर डी, हमारे पास सिंप्लीफाई करना है हमने, हमें दे रखा है six raise to power minus two plus three by two raise to power minus two, ये दे रखा है हमें, इसको हमने सिंप्लीफाई करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो नेगेटिव पावर को पॉजिटिव बनाएंगे, सिक्स की पावर माइनस टू है तो क्या सिक्स का रेसिप्रोकल ले लेंगे, वो हो जाएगा one by six, one by six की पावर क्या हो जाएगी प्लस टू, ठीक है, पावर को पॉजिटिव बना रहे हैं। फिर three by two raise to power minus two है तो इसका भी रेसिप्रोकल ले लेंगे, two by three raise to power two, ठीक है। अब इसको आगे हम सॉल्व कर सकते हैं। अगर वन बाई सिक्स की पावर तो टू है तो one by six into one by six, ऐसे ही इधर क्या हो जाएगा two by three into two by three, और बीच में प्लस का साइन है तो वन और वन की मल्टीप्लाई वन और सिक्स और सिक्स की मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, प्लस का साइन, टू और टू की मल्टीप्लाई फोर और थ्री और थ्री की मल्टीप्लाई थ्री थ्री जा नाइन। अब बीच में प्लस का नाइन, बीच में प्लस का साइन है और दोनों रैशनल नंबर है तो एलसीएम ले लेंगे, थर्टी सिक्स और नाइन का एलसीएम आएगा थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे वन आएगा, एलसीएम लेना आता होगा आपको, नाइन फोर जा और यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन, तो sixteen plus one seventeen, seventeen by thirty six, ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number E, write in usual form. Usual form में लिखना है eleven point two into ten raise to power minus seven, ठीक है। अब माइनस सेवन है, देखो कैसे लिख सकते हैं अब इसको, इलेवन पॉइंट टू नीचे आ जाएगा पॉजिटिव बन जाएगा, ये माइनस थी ना पावर, तो जब नीचे आएगा तो पावर पॉजिटिव हो जाएगी। अब eleven point two, eleven point two और टेन की पावर सेवन है तो सेवन जीरो आ जाएंगे, one two three four five six seven, ठीक है। अब हमने लगाना है डेसिमल। डेसिमल कितने के बाद लगाएंगे, क्योंकि सेवन जीरो है, सेवन के बाद डेसिमल लगाएंगे और यहाँ से गिनना शुरू करेंगे, ठीक है। इस डेसिमल से गिनना, यहाँ से गिनना शुरू करेंगे वन से, ठीक है। तो सेवन के बाद लगाना है तो one two आगे कुछ नहीं है तो ज़ीरो लगाएंगे, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, और यहाँ पे आ जाएगा डेसिमल, अपनी तरफ से ज़ीरो लगा दो, और लास्ट में क्या था, टू था तो टू लगा दिया। तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इस तरह से आपने ये जो क्वेश्चन करना था इसका ई पार्ट। तो हमारा जो बी क्वेश्चन था, बी के सभी पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है question number two, write the base and exponent. हमने बेस और एक्सपोनेंट लिखना है, तो, तो ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आपने पहले भी किया होगा। तो इसमें बेस क्या है, मैं यहाँ पे लिख दे, बेस बी से लिख रहा हूँ। बेस है हमारे पास वन बाय नाइन और जो इसका एक्सपोनेंट है ई है वो क्या है, माइनस फोर, ये पहले का। ऐसे ही इसका बेस कितना है, सेवन बाय इलेवन, और इसका जो एक्सपोनेंट है ई है, एक्सपोनेंट क्या होगा, इसका एक्सपोनेंट कुछ भी नहीं है, देख रहे हो आप, जिसका कुछ भी नहीं होता उसका क्या होता है, वन होता है, इसकी पावर क्या है, वन है। नेक्स्ट में थर्ड में देखो, थर्ड में थोड़ा सा इसको करना पड़ेगा। तो पावर के ऊपर पावर है, तो पावर के ऊपर पावर है तो क्या हो जाएगी, आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी। ज़ीरो की जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। तो इसका बेस हम क्या लिखेंगे, इसका बेस हम लिखेंगे, बेस लिखेंगे माइनस फाइव बाई सिक्स, और इसका जो पावर है, एक्सपोनेंट है, वो कितनी है, ज़ीरो। ठीक है, ये भी हो गया। आप करते हैं इसका फोर्थ। फोर्थ में जो बेस है यानी कि ब्रैकेट के जो अंदर है वो क्या है, ए सी बाई बी, और इसका एक्सपोनेंट क्या है, पावर कितनी है, थ्री। नेक्स्ट में इसको चलो सॉल्व कर लेते हैं, नेक्स्ट वाले को थोड़ा सा ब्रैकेट के अंदर है माइनस वन और माइनस वन की मल्टीप्लाई माइनस वन, और नीचे टू और थ्री की मल्टीप्लाई सिक्स, और इसकी सारे की पावर ज़ीरो। तो इसका बेस कितना हुआ, इसका जो बेस हुआ, बेस हुआ इसका माइनस वन बाई सिक्स, ठीक है, और एक्सपोनेंट क्या हुआ, इसकी पावर कितनी है, ज़ीरो। अब देखते हैं पार्ट नंबर सिक्स। तो इसमें बेस क्या है पार्ट नंबर सिक्स में, माइनस इलेवन बाई ट्वेल्व, और इसका जो एक्सपोनेंट है यानी कि पावर है वो कितनी है, फोर। ठीक है, तो इस तरह से हमने ये क्वेश्चन नंबर वन और टू करना था। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।